JSSC JE की परीक्षा पर एक बार फिर ग्रहण लग गया है। जेएसएससी की तरफ से एक सूचना जारी की गई है और बताया गया है कि 28 सितंबर को राजधानी रांची के एक परीक्षा केंद्र पर हुई परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। 28 सितंबर को जो दो पाली में परीक्षा हुई थी, दोनों पाली की परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। जो सूचना जारी की गई है उसके अनुसार झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के अंतर्गत शिवा इंफोटेक रांची परीक्षा केंद्र में दिनांक 28 नौ 2023 को संपन्न दोनों पालियों की परीक्षा अपरिहार्य कारणों से रद्द की जाती है। ये पहली बार नहीं है जब JSSC JE की परीक्षा को रद्द किया गया है, बल्कि इससे पहले भी कई बार ये परीक्षा रद्द हो चुकी है और छात्र सड़क पर उतरकर आंदोलन भी कर चुके हैं। थोड़ा इसका इतिहास बताते हैं कि कब से ये परीक्षा की तैयारी छात्र कर रहे हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि सफलतापूर्वक बिना कोई रोक टोक के ये परीक्षा संपन्न हो जाए। 2021 के लास्ट में ये परीक्षा की वैकेंसी निकली थी। करीब 1288 पदों के लिए एक लाख अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा था और 2022 के जुलाई में एग्ज़ाम हुआ। उसके बाद पेपर लीक हो गया, बहुत हो हंगामा हुआ। उसके बाद एग्ज़ाम को जो है कैंसिल कर दिया गया। फिर से 2022 के नवंबर में एग्ज़ाम हुआ, फिर नियमावली का हवाला देते हुए इस परीक्षा को कैंसिल कर दिया गया। फिर उसके बाद इस पूरी वैकेंसी को ही कैंसिल कर दिया गया और फिर से नई वैकेंसी निकाली गई करीब 1500 पदों के लिए, ये 2023 यानी कि इसी साल जून महीने में। और इस बार करीब एक लाख सत्तर हज़ार अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा, जिसमें से कि करीब पचास हज़ार अभ्यर्थियों का फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया गया, यानी कि एक लाख बीस हज़ार अभ्यर्थी जो है इस परीक्षा में शामिल हुए। दो सितंबर से लगातार ये परीक्षा आयोजित हो रही है और 18 अक्टूबर तक ये परीक्षाएँ होनी है। अलग-अलग स्ट्रीम के अभ्यर्थियों के लिए अलग-अलग दिन परीक्षा लगातार हो रही है। ये जो 28 सितंबर वाली परीक्षा रद्द हुई है, जो कि एक खास सेंटर पर, उस सेंटर पर करीब 300 अभ्यर्थी उस दिन परीक्षा दिए थे, यानी कि 300 अभ्यर्थियों की परीक्षा जो है रद्द की गई है। इससे जो प्रभावित हैं वो सबसे ज़्यादा सिविल के जो अभ्यर्थी हैं वो हैं, क्योंकि वहाँ सिविल की ही परीक्षा जिस दिन थी उस दिन की परीक्षा को रद्द किया गया है। और सबसे खास बात यह है कि ये जो एक लाख बीस हज़ार जो अभ्यर्थी हैं जो परीक्षा में शामिल हुए हैं, इसमें से सबसे अधिक करीब सत्तर हज़ार अभ्यर्थी वो सिविल के ही अभ्यर्थी हैं और इसलिए वे अभ्यर्थी परेशान हैं। और जब ये जेएसएससी की तरफ से ये सूचना जारी की गई है और बताया गया है कि अपरिहार्य कारणों से परीक्षा आ, को जो है रद्द किया गया है, तो अब अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि जेएसएससी के चेयरमैन जब एक आईपीएस अधिकारी को बनाया गया जो झारखंड के डीजीपी भी रह चुके हैं, तो फिर कैसे सिर्फ ये अपरिहार्य कारण लिखकर जो है इस परीक्षा को रद्द किया गया। उन्हें बताना चाहिए कि आखिर क्यों परीक्षा को रद्द की जा रही है, क्योंकि अगर कुछ टेक्निकल ग्लिच होता, जो जानकारी है उसके अनुसार अगर कुछ टेक्निकल खामियां होती है या स्टूडेंट करे या सेंटर करे तो उसी दिन वो परीक्षा रद्द हो जाती है। लेकिन परीक्षा होने के 10 दिन बाद आज परीक्षा अगर रद्द की जाती है तो आखिर कारण क्या है? क्योंकि आप सभी को पता है कि यहाँ तो आ, सरकार की तरफ से ये भी नियम बना दिया गया है कि अब प्रश्न पत्र लीक जो करेगा उसे कठोर सज़ा होगी, और इससे पहले ही इस परीक्षा का प्रश्न पत्र भी लीक हो चुका है। और इसलिए कई सवाल लगातार सोशल मीडिया पर जैसे ही ये सूचना जारी हुई कि परीक्षा को रद्द कर दिया गया, ये उठने लगे हैं। आप भी सोचिए कि आखिर एक परीक्षा जो 2021 से शुरू हुई है, अब 2023 खत्म होना है, वो संपन्न नहीं हो पाई है। लगातार परीक्षाएं हो रही है, फिर रद्द हो जा रही है। स्टूडेंट इंतजार कर रहे हैं, कई स्टूडेंट का जो है उम्र भी गुजर गया। पचास हज़ार जो फॉर्म रिजेक्ट किया गया वो छात्र अलग ही आंदोलन कर रहे हैं। वो पूछ रहे हैं कि आखिर मेरा फॉर्म क्यों रिजेक्ट किया गया, जबकि सब कुछ सही बताया गया था जब वो फॉर्म भर रहे थे। अब एक खास बात ये भी छात्र पूछ रहे हैं कि जो 28 सितंबर वाली परीक्षा रद्द की गई है उसे अब कब लिया जाएगा, क्योंकि एक परीक्षा देकर परीक्षार्थी जो है दूसरे परीक्षा की तैयारी में जुट जाते हैं। वो ये बता रहे हैं कि अभी 8 अक्टूबर को यूपीएससी जेई का एग्जाम होना था, 9, 10 और 11 को सेंट्रल जेई जो एसएससी लेती है उसका परीक्षा होना था। तो अगर किसी डेट को उस परीक्षा को फिर लिया जाए तो उनका कोई तो एक परीक्षा छूट ही जाएगा। तो आखिर कितना परीक्षा कोई अभ्यर्थी दे, और सरकार या फिर आयोग जो है इतना परीक्षा परीक्षार्थियों से क्यों ले रही है, क्यों एक ही परीक्षा को बार बार टालकर फिर से उस परीक्षा को लिया जा रहा है? क्या ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है जो ठोस नियम बनाए और एक, एक ही बार में इस परीक्षा को संपन्न करा सके?
The followup.in. Like, share, and subscribe.